क्या आप भी अपना podcast बनाने की सोच रहे हैं तो एंकर ट्राई कीजिए। ये फ्री है। इसमें कई सारे ऐसे टूल्स हैं जो आपको अपने फ़ोन पर और कंप्यूटर पर रिकॉर्ड और एडिट करने की फैसिलिटी देते हैं। आप अपने podcast को डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं, जिससे इसे स्पॉटिफाई और दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर सुना जा सके। डाउनलोड कीजिए फ्री एंकर ऐप या विजिट कीजिए anchor dot F M. Books that speak में आप सभी का स्वागत है। मारे वा तर पानी निर्मल खल खल बहतो जाए रे। मारे वा तर पानी निर्मल खल खल बहतो जाए। माँ रेवा थारो पानी निर्मल खल खल बहतो जाए रे। कल्पना कीजिए भूत, वर्तमान और भविष्य से जुड़ी उन सभी कहानियों की जो एक नदी हमें सुना सकती है। नदियाँ तब भी थी जब मनुष्य फसलें उगाना सीख रहे थे। वे तब भी थी जब मनुष्य ने नगर बनाने शुरू किए। वे आज भी है और हमें पानी, खाना और आजीविका देती है। पर उनके साथ कूड़ेदान जैसा व्यवहार भी किया जा रहा है। नदियाँ हमारी देखभाल करना जानती है, लेकिन अगर हमें उनका और अपना अच्छा भविष्य चाहिए तो समय आ गया है कि हम उनकी भरपूर देखरेख करें। कहानी का शीर्षक है नदियाँ चले चले समय की धारा। Original story the time travelling river by Pratham books. कहानी लिखी है Parinita Shetty, चित्रांकन सुनैना, हिंदी में अनुवाद Manohar Notani. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. हो जमाने से कहो अकेले नहीं हम, हमारे संग संग चले गंगा की लहरें। जमाने से कहो अकेले नहीं हम, हमारे संग संग चले गंगा की लहरें। नदियाँ टाइम मशीन जैसी होती है। अगर कोई किसी नदी में कूद जाए और तैरता हुआ अतीत में पीछे खूब दूर चला जाए तो उसे बीता इतिहास जीवंत दिखेगा। कोई दो नदियाँ एक सरीखी नहीं होती। समय और जगह के हिसाब से उनकी भावभंगिमा बदलती रहती है। कुछ नदियाँ सर्दियों में शांत होती है, कुछ नदियाँ गर्मियों में सिमटी और लजीली होती है, कुछ नदियाँ बरसात में गुस्से से उफनने लगती है या, नदी गेहुई, सावली, काली, नीली, हरी या कई अन्य रंगों की हो सकती है। वे अपने आसपास के परिवेश और उनके भीतर धुली और छिपी चीजों के हिसाब से रंग बदलती है। कभी तो नदी का रंग उसकी तली के पत्थरों का रंग ही होता है तो कभी उसका रंग ऊपर छाए आसमान सरीखा होता है। नदियाँ अपना रास्ता भी बदलती है। सो अगर कोई नदी पहले कभी किसी जगह से गुजरती रही हो तो हो सकता है कि भविष्य में वो कभी किसी दूसरे स्थान से गुजरने लगे। गंगा जैसी कई नदियाँ हजारों बरस पुरानी हैं। उन्होंने मनुष्य जाति को बढ़ते हुए देखा है। लोगों को हमेशा से नदियों के पास रहना और काम करना भाया है। नदियाँ लोगों की देखभाल करना जानती है। हमारा कुछ भोजन सीधे नदियों से आता है और हमारा अधिकांश खाद्य नदी के पानी के इस्तेमाल से ही फलता फूलता है। फिर हमारे शरीर में से गुजर चुकने के बाद हमारे भोजन को, जो अब मल बन चुका है, नदी ही ठिकाने लगाती है। नदियाँ अगर बोल पाती तो हो सकता है कि वे मांग करती कि हम अपना मल कहीं और ले जाए। हम्म। नदियाँ सिर्फ हम इंसानों को ही नहीं पालती, अनेक पक्षी और पौधे, पशु और मछलियाँ, कीड़े और फूल नदी के सहारे जीते हैं। यहाँ तक कि नदियाँ संगीत की प्रतिभाओं को भी पालती है। जलमग्न जीव ऐसे अनूठे और विचित्र गीत गाते हैं मानो वे किसी और ही दुनिया से आए हो। हमारे देश इंडिया का नाम भी एक नदी के नाम पर ही पड़ा। हमारे देश को नाम देने के अलावा सिंधु यानी इंडस नदी दुनिया की प्राचीनतम सभ्यताओं में से एक सिंधु घाटी की सभ्यता इसका घर भी रही है। सिंधु नदी के चलते ही हमारे पूर्वजों ने इस देश में अनेक गांव, कस्बे और नगर बसाए। नदी से ही वे लोग पास और दूर की यात्राएं कर सके और चीजों की खरीद बिक्री कर सके। सिंधु घाटी के लोग नदी किनारे खुशी खुशी आबाद रहे, फिर अचानक वे गायब हो गए। कोई तीन हजार साल पहले सिंधु घाटी की सभ्यता लुप्त हो गई। कुछ लोगों का मानना है कि वे कुछ ज्यादा ही लालची हो गए थे। उनके द्वारा जंगलों और पानी के अनाप शनाप इस्तेमाल के कारण बाढ़ आ गई थी। बाढ़ एक डरावनी चीज है, पर यह उपयोगी भी सिद्ध होती है। बाढ़ का पानी जब नदी में लौटता है तो उसके साथ आई समृद्ध मिट्टी नदी किनारे ही रह जाती है, जो फसलों के लिए बहुत उपजाऊ होती है।
लेकिन बाढ़ जीवन और इमारतें भी नष्ट कर सकती है। गुस्सैल नदियाँ लोगों को डराती है। पुराने लोगों का सोचना था कि गीतों, प्रार्थनाओं और उपहारों से नदियों को शांत भी किया जा सकता है। लेकिन ये तरीका अक्सर उतना कारगर साबित नहीं हुआ। नदी के समय चक्र में पीछे से चलकर हम अगर लौटकर वर्तमान में पहुँचे, बीते युग की कुछ एक चीजें जानी पहचानी लगेगी। आज भी नदियों का इस्तेमाल खाद्य उत्पादन और आने जाने के लिए होता है। लोग नदियों को जोड़ने के लिए नहरें बनाते हैं और फिर उन लोगों तक पानी ले जाते हैं जो नदी किनारे नहीं रहते। इस प्रकार नदियों पर सफर करना आसान हो जाता है। ऐसी मानवीय हरकतें नदियों को बर्बाद कर रही है। बांधों और नहरों के चलते नदियाँ उन पर आश्रित जीवों की ठीक से देखभाल नहीं कर पाती है। बहुत से लोग ये नहीं जानते कि नदियाँ काम कैसे करती है, वे जीवित कैसे रहती है और वे आखिरकार मरती कैसे और क्यों है। कुछ इलाकों में नदियाँ सूख कर रेगिस्तान सी बन गई है। कई जगहों पर हम लोग नदियों को कूड़ादान, गटर पाइप और प्लास्टिक डालने वाली पेटी की तरह इस्तेमाल करते हैं। ऐसे में एक नदी की टाइम मशीन अगर हम लोगों को भविष्य की सैर पर ले जाए तो हमें वहाँ क्या दिखेगा? सूखी निर्जल नदियाँ जो बस पुराने किस्से कहानियों में बहा करती थी, जो थोड़ी बहुत नदियाँ बची है, उन्हें लेकर आपस में लड़ते मरते देश दिखेंगे। वे भटक रही होंगी उजड़ी बंजर जमीनों पर। या फिर शायद वो ऐसी दुनिया हो जिसमें लोगों ने प्रकृति और एक दूसरे के साथ रहना सीख लिया हो। एक ऐसी दुनिया जहाँ लोग ताज़ा पानी जमा करके रखते हैं, जहाँ खराब पानी फिर से इस्तेमाल किया जाता है रिसाइकल करके, और दोनों तरह के पानी ढंग से, जिम्मेदारी से उपयोग में लाए जाते हैं। वहाँ मिलेगी एकदम साफ स्वच्छ नदियाँ जिन्हें लोग वैसे ही साफ स्वच्छ रखते हैं। दूसरा वाला भविष्य असंभव नहीं है। पहले भी हमारे कौशल और तकनीक के चलते मरी हुई नदियाँ वापस जिंदा हुई है। नदियों ने हजारों सालों से हमें पाला पोसा है। अब कुछ लोग नदियों की सेहत की चिंता करने लगे हैं। कुछ अदालतों ने तय किया है कि इंसानों की तरह नदियों के भी कानूनी हक है। सो अगर कोई इंसान किसी नदी को नुकसान पहुंचाता है तो यही माना जाएगा जैसे उसने किसी दूसरे इंसान का नुकसान किया है। तो सोचिए सोचिए शिकायतों की उस लंबी सूची के बारे में जो एक नदी अदालत में पेश करेगी हम इंसानों के खिलाफ। Order order order.
अपने लिए एक बेहतर भविष्य की मांग को लेकर बच्चे सड़क पर उतरने लगे हैं। सन 2015 में 11 साल की स्टेला बॉल्स ने अभियान छेड़ा कि स्थानीय सरकार प्रदूषित नदी को साफ करे और उन्हें नदी साफ करनी पड़ी। बड़े लोग भी अब बच्चों की सुनने लगे हैं। दुनिया भर के बच्चे बड़ों से बेहतर भविष्य के लिए स्वस्थ दुनिया हेतु पर्यावरण और नदी की रक्षा की मांग कर रहे हैं। वैसे भी हमारे पास यही तो इकलौती दुनिया है। नदियों को स्वच्छ रखने का काम कभी खत्म नहीं होता। आगे चलकर और भी इंसान होंगे, और भी खेत खलिहान होंगे और ज़्यादा कल कारखाने होंगे। ये तो अच्छी बात है कि हरेक के लिए पर्याप्त पानी है। हमें बस नदियों का भी ख्याल रखना है और आपस में एक दूसरे का भी।
हो ज़माने से कहो अकेले नहीं हम, हमारे।
तो ऐसी ही सुंदर और प्यारी प्यारी कहानियों की धारा हम बहाते रहेंगे booksthatspeak पर। आइएगा ज़रूर YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। हमारी Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। धन्यवाद। Bye bye.